अभी तो बहुत सारा टाइम पड़ा है बाद में पढ़ लूँगा और बाद में सोचोगे कि जब अभी तब कुछ नहीं किया तो अब क्या कर पाऊंगा अब तो मेरे पास समय ही नहीं बचा है हमारी सबसे बड़ी गलती है ये सोचना कि हमारे पास बहुत सारा टाइम है और उससे भी बड़ी गलती है ये सोचना कि हमारे पास टाइम नहीं है तुम टाइम को यूज कर सकते हो लेकिन उसे खरीद नहीं सकते, उसके मालिक नहीं बन सकते, उसे सेव करके नहीं रख सकते फ्री में जब कोई चीज मिलती है तो इनसान उसकी कदर नहीं करता और यही होता है समय के साथ एक आम भारती इनसान की एवरेज एज 68 एर्स होती है जिसमें से वो 20 साल सोने में निकाल देता है और 8 साल दोस्तों के साथ गप्पे मारने में मोबाइल पर समय बरबाद करने में निकाल देता है सोचो आपकी जिन्दगी के 8 साल बे-फिजूल ही चले जाते हैं जिन्दगी भर 8 साल बरबाद करने के बाद इनसान रोना रोता रहता है कि समय नहीं है उसके पास थोड़ा थोड़ा करके बहुत नुकसान हो रहा है पता भी नहीं चलता रोज वेस्ट किये गए कुछ मिनिट सालों का नुकसान कर देते हैं एक समय आएगा जब तुमको आराम करने मिलेगा जिन्दगी में तुम सेटल हो जाओगे सब कुछ होगा तुमारे पास लेकिन अभी तुमारे पास कुछ नहीं है अभी तुमारे पास समय है मेहनत कर लो पढ़ाई कर लो लाइफ में कुछ अचीव कर लो जिन्दगी का एक और कोशते रहो अपने आपको कि काश मैंने उसमय मेहनत कर ली होती आपको बता रहा हूँ कि ये वो समय चल रहा है जिसकी कीमत आपको आने वाले 10 साल बात पता चलेगी सोचो अगर ये बात सच है तो क्या आप मेरी बात माणोगे फैसला आपके हाथ में है अगर कुछ देखना है कुछ सुनना है तो हमेशा ऐसी चीजें देखो और सुनो जिनसे आपको कुछ सीखने को मिले जिसे कि दो मिनिट का ये वीडियो आपने देखा आपकी जिंदगी के दो मिनिट चले गए लेकिन शायद इस वीडियो से कुछ सीख कर आप आने वाले दो घंटे या दो दिन तक बेकार जाने से बचा सकते हो और अगर आपने इस वीडियो से कुछ नहीं सीखा है तो अफसोस आपके ये दो मिनिट वाकई में बेकार चले गए हैं इसलिए हमेशा अच्छा देखिए और अच्छा सुनिए जैसे कि मेरी आवाज में मोटिवेशनल कहानिया मैं मिलूँगा अपस अगले वीडियो में जुड़े रहिए मन की आवास के साथ